Hello everyone, welcome to learningwithgautam YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं biharboard class 12th english के most VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा कि German Guerrier is an dash writer, यानी कि जर्मन गेरियर जो है कहाँ के राइटर है, तो ऑस्ट्रेलियन राइटर है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, German Guerrier is an a Australian writer. Next question है हमारा German Guerrier is a famous dash writer. German Guerrier जो कि ऑस्ट्रेलियन राइटर है, ये फेमस किस चीज़ के राइटर है, किस तरह के ये फेमस राइटर है, तो फेमस फेमिनिस्ट राइटर है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। German Guerrier is a famous feminist writer, option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि doctor Zakir Hussain was born in, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन जो थे इनका जन्म कब हुआ था, तो 1897 में हुआ था, अठारह सौ संतानवे में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Doctor Zakir Hussain was born in 1897। अगला क्वेश्चन है हमारा Dorothy L Sayers has written the lesson, तो डॉर्थी एल सेयर जो है इन्होंने किस लेसन को लिखा है, किस चैप्टर को लिखा है, तो how free is the press, how free is the press right lesson is written by Dorothy L Sayers, option number B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा H E Bates also work for some times as a, तो एच ई बेट्स जो थे वो कुछ समय के लिए काम किए थे, किस रूप में काम किए थे, तो जर्नलिस्ट के रूप में काम किए थे, पत्रकार के रूप में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। H E Bates also work for some times as a journalist, option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Johnson was possession in the 4 acre land हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा A, four acre, four acre land, Johnson was in the possession of 4 acre land, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि dash is about a farmer Johnson and his son Benji, तो किस चैप्टर में है ये, तो द अर्थ चैप्टर में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। द अर्थ इज अबाउट, यानी किस चैप्टर में ना बताया गया फार्मर जॉनसन के बारे में और उसके बेटे बेंजी के बारे में, तो द अर्थ चैप्टर में ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। The earth is about a farmer Johnson and his son Benji, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एच ई बेट्स बिलोंग्स टू, तो एच ई बेट्स जो है कहाँ से बिलोंग करने वाले, कहाँ के रहने वाले हैं, तो ब्रिटेन के रहने वाले हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। H E Bates belongs to Britain. Next question है हमारा Johnson, Johnson was a poor, तो जॉनसन वाज ए पुअर क्या है, तो फार्मर था, पुअर गरीब फार्मर था, किसान था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, Johnson was a poor farmer. अगला क्वेश्चन है Benji left school at the age of, तो बेंजी जो स्कूल छोड़ देता, लेफ्ट कर देता है, छोड़ देता, उस समय उसकी उम्र कितनी रहती है, तो 14 एज रहती है, यानी कि 14 साल रहता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Benji left school at the age of 14। अगला क्वेश्चन है Benji was the son of, तो बेंजी जो था ये किसका सन था, किसका बेटा था, तो ये जॉनसन का सन था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Benji was the son of Johnson. Next question करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा India through a traveller eye is written by, India through a traveller eye जो चैप्टर है इसके राइटर कौन है, इसके लेखक कौन है, तो पर्ल एस बक है, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a marriage, a marriage proposal was was written by, a marriage proposal जो है इस चैप्टर को किसने लिखा है, तो एंटोन चेखव ने लिखा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। A marriage proposal was written by Anton Chekhov, option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा dash was the role model of doctor Zakir Hussain, यानी कि कौन जो है वो रोल मॉडल है डॉक्टर जाकिर हुसैन के, तो डॉक्टर राधा कृष्णन, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा।
अभी तक आप लोग इस PDF को नहीं लिए तो आप लोग इस PDF को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस PDF को ले चुके हैं, जो लोग PDF को ले लिए उसको उन्हें बता देते हैं कि वीडियो को थोड़ा स्किप करके थोड़ा आगे से देख लीजिएगा, क्योंकि आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। और जो लोग अभी तक इस PDF को नहीं लिए उनको बता देते हैं कि PDF को किस तरह से लेना है और इसमें आपको क्या क्या मिलेगा। तो आपका अगर आपसे आर्ट्स के स्टूडेंट होंगे तो आपका जो भी सब्जेक्ट होगा ना वो इसी में से होगा, इसी दस में से कोई आपका पाँच सब्जेक्ट होगा। पहले ही बता देते हैं कि जो अगर साइंस के या कॉमर्स के बच्चे होंगे उनके लिए PDF नहीं है। हाँ, अगर आप लोग चाहें तो आप लोग सिर्फ हिंदी और english का PDF ले सकते हैं, साइंस और कॉमर्स वाले स्टूडेंट। लेकिन अगर आप, आप लोग आर्ट्स वाले स्टूडेंट होंगे तो आपका जो भी सब्जेक्ट होगा उस सब्जेक्ट का PDF आप लोग ले सकते हैं, पांचों सब्जेक्ट का PDF। और PDF का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये। पच्चीस रुपये इसीलिए रखें ताकि हर एक बच्चा इस PDF को अफोर्ड कर सकेगा, ले सकेगा। किसी के पास ऐसा कोई एक्सक्यूज नहीं रहेगा, कोई नहीं ले सकता है, नहीं PDF को अफोर्ड नहीं कर सकता है। हर एक बच्चा इस PDF को ले सके, अच्छे नंबर इसको पढ़ करके ला सके, इसीलिए इस PDF का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें। इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट मिलेगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट हो उस पांचों सब्जेक्ट का PDF आप लोगों को मिलेगा, चाहे आपका कुछ भी हो, चाहे आपका हिंदी हो सकता है, english हिस्ट्री हो सकता है, पॉलिटिकल साइंस हो सकता है, english हो सकता है, ज्योग्राफी हो सकता है, म्यूजिक हो सकता है, होम साइंस हो सकता है, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी या फिर इकोनॉमिक्स हो सकता है। इसी दस में से कोई आपका पांच सब्जेक्ट होगा, तो इस पांचों सब्जेक्ट का जो PDF है वो आप लोग ले सकते हैं। इस PDF में आपको मिलेगा क्या क्या, जैसे अगर english की बात करें, अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आपका english सब्जेक्ट होगा ही, तो english सब्जेक्ट में आपका जो, जैसे english सब्जेक्ट में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें आपको चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। और एक सब्जेक्ट का नहीं मिलेगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट है, जैसे आपका हिस्ट्री हो सकता है तो हिस्ट्री में भी हर, हर एक सब्जेक्ट का, हिस्ट्री में जैसे पंद्रह चैप्टर है तो हर एक सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव मिलेगा। english में चैप्टर कितने हैं, english में टोटल इक्कीस चैप्टर है, ग्यारह चैप्टर प्रोज सेक्शन और दस चैप्टर है पोएट्री सेक्शन में। तो हर एक चैप्टर का आपको chapter wise important objective question मिलेगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। सभी सब्जेक्ट में इसी तरह से चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। जैसे अगर आप लोग english का लीजिएगा तो english में आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों देंगे, लेकिन इसमें आपको एक स्टोरी ऑफ english होता है उससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, और उसके बाद लेटर से क्वेश्चन पूछा जाता है, एस्से पूछा जाता है, यानी निबंध पूछा जाता है। लेकिन आप लोग ही सोचिए, लेटर और एस्से जो होता है कोई फिक्स्ड टॉपिक रहता है नहीं कि इससे पूछ दिया जाए और हम आपको इंपॉर्टेंट बता दे, तो ऐसा नहीं रहता। इसके लिए आपको क्या करेंगे, यूट्यूब पे ही लेटर के लिए और एस्से के लिए आपको बताएंगे, जिससे में कि आपको इतना बता देंगे ना कि आप लोग उसी को देख करके बहुत ही अच्छा नंबर ला सकते हैं और आपको टेंशन खत्म हो जाएगा। लेटर में क्या आएगा, क्वेश्चन किस तरह से लिखना होगा, और या फिर एस्से में, एस्से के लिए आप बस पांच टॉपिक बताएंगे, उस पांच टॉपिक को आप लोग कर लीजिएगा तो उसी से आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा एस्से का सेक्शन। और इसमें एक और सेक्शन रहता है english में, स्टोरी ऑफ english का। तो स्टोरी ऑफ english का जो PDF है वो इसमें नहीं रहेगा, क्योंकि उससे तीन चार क्वेश्चन है। हम अगर हम आपको दे भी देंगे तो आपको उतना समझ में नहीं आएगा, क्योंकि english का वर्ड बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको समझ में नहीं आता, उनको रटना पड़ता है, तो रटने का जरूरत नहीं है, हम आपको समझाएंगे यूट्यूब पे। इसमें english में लेकर के आप लोग ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कर सकते हैं। और एक और बात आपके मन में होगा कि इसको अभी तो बहुत कम टाइम बचा है, इसको लेकर के कैसे तैयार करेंगे। इसको लेकर के ना सिर्फ आप चार से पांच घंटा में पूरा english का खत्म कर सकते हैं। अब चार से पांच घंटा आप लोग एक साथ बैठ के पढ़ लीजिए, एक दिन में एक घंटा पढ़िए, दो दिन में दो दो घंटा पढ़िए, लेकिन चार से पांच घंटा में आप लोग english का पूरा कंप्लीट कर सकते हैं और इसी से पढ़ करके आप लोग बहुत ही बढ़िया नंबर ला सकते हैं। आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन होगा वो इसी PDF से देखने को आपको मिल जाएगा, चाहे वो क्वेश्चन कहीं से भी आए, क्योंकि इसमें chapter wise important objective and subjective add किए हुए हैं। तो क्वेश्चन कहीं से भी आएगा तो बुक से आएगा, तो इसमें जितना भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव है सब ऐड कर दिए तो यहीं से आएगा। इसलिए 99% क्वेश्चन जो आएगा आपके एग्जाम में, आने वाले बोर्ड एग्जाम में, वो इसी PDF से देखने को आप लोगों को मिल जाएगा। इसमें हर एक सब्जेक्ट को आपका मिलेगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट। ऐसा नहीं है, कई बच्चे ये भी पूछते हैं कि एक सब्जेक्ट का पच्चीस रुपया या सभी सब्जेक्ट का, तो सभी सब्जेक्ट का पच्चीस रुपया है। आप, आप लोगों के लिए पच्चीस रुपया रखें, बहुत ही कम रखें ताकि हर एक बच्चा इसको अफोर्ड कर सकेगा, ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम समय में, बस आप लोग चार से पांच घंटा दीजिएगा तो आपका english तैयार हो जाएगा। अगर आप लोग सात से आठ घंटा देते हैं तो आपका हिस्ट्री पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब ये आप पे निर्भर करता है कि आप एक दिन में ही सात से आठ घंटा पढ़ लेते हैं या एक एक दिन, एक एक दिन में एक एक घंटा पढ़ते हैं, दो दिन में पढ़ लेते हैं, तीन तीन चार चार घंटे ऐसे करके, लेकिन सात से आठ घंटा में आपका हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपका जैसे होम साइंस होगा तो पाँच से छः सात घंटा में ये होम साइंस कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि इसमें जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही ऐड किए और इसमें और कोई क्वेश्चन ही ऐड नहीं। जो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को ऐड किए। हिंदी का आप तैयार करना चाहते हैं हिंदी का ले सकते हैं, या एक सब्जेक्ट का तो आप लीजिएगा ना, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट होगा उस पांचों सब्जेक्ट का PDF आप लोगों को मिल जाएगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट हो, ठीक है। और लेना किस तरह से तो ये देख लीजिए, नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर को जैसे ही आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में डालिएगा, नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उस पर आप लोग को पच्चीस रुपया डाल देना और उस, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना और अपना सब्जेक्ट बता देना। अपना सब्जेक्ट जो आप बताइएगा तो अपना पूरा सब्जेक्ट बताइएगा, ऐसा नहीं कि आर्ट्स लिख दीजिएगा, बता दीजिएगा कि आर्ट्स में कौन कौन सा सब्जेक्ट है। और साइंस वाले स्टूडेंट होंगे तो आप लोग हिंदी और english लिख दीजिएगा, ठीक है। पहले फिर से बता देते कि साइंस का जो है पीडीएफ नहीं है, सिर्फ साइंस वाले अगर आप स्टूडेंट होंगे या कॉमर्स वाले स्टूडेंट होंगे तो सिर्फ हिंदी और english का ले सकते हैं। साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पीडीएफ मेरे पास नहीं है, ठीक है, आप लोग कहीं और से ले सकते हैं, लेकिन आप लोग चाहे तो हिंदी और english का पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। और आर्ट्स वाले अगर बच्चे होंगे ना तो किसी भी सब्जेक्ट का आपका हो पीडीएफ तो आप लोग ले सकते हैं और इसको लेकर के आप लोग बहुत ही कम समय में तैयारी को बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं, चाहे आपका इसमें से कोई भी सब्जेक्ट हो। अगर आप लोग हर एक सब्जेक्ट जैसे पांच सब्जेक्ट होगा ना, पांचों सब्जेक्ट का जो पीडीएफ लेकर के आप लोग बस पांच से चार दिन में अच्छे तरह से तैयारी कर सकते हैं, बहुत ही कम समय में बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, India through a traveller eye is an inspiring. तो India through a traveller eye जो है ना, ये है क्या? इंस्पायरिंग तो है, लेकिन ये है क्या? तो ये एस्से है, यानी कि एक निबंध है। India through a traveller eye is an essay, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pearl S Buck came to know come to know about India through a. तो इंडिया थ्रू ए किस तरह आए थे? तो बुद्धिज्म के लिए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Pearl S Buck come to know, यानी कि जो आ, इंडिया में आए थे वो किसके लिए आए थे, क्या जानने के लिए आए थे? तो बुद्धिज्म के बारे में जानने के लिए पर्ल एस बक जो थे आए थे। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who got Nobel prize in literature in 1950, यानी कि 1950 में किनको नोबेल प्राइज दिया गया था लिटरेचर के लिए, यानी कि साहित्य के लिए, किसको दिया गया था? चार ऑप्शन में सबको बताना है। तो बर्ट्रेंड रसल को दिया गया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Bertrand Russell got Nobel prize in literature in 1960। अच्छे से याद रखिएगा, इनको जो नोबेल प्राइज दिया गया था बर्ट्रेंड रसल को, वो लिटरेचर के लिए दिया गया था, यानी कि साहित्य के लिए दिया गया था। और कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ पचास में दिया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा the earth is written by, यानी कि द अर्थ चैप्टर है उसके लेखक कौन है, उसको किसने लिखा है, तो the earth is written by H E Bates, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा Pearl S Buck is an a dash writer, यानी कि जो है कहाँ के राइटर है, ये जो है अमेरिकन राइटर है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Pearl S Buck is an a American writer. अगला क्वेश्चन है हमारा next question, dash was a dramatist and short story writer of Russia. कौन जो है वो ड्रामाटिस्ट है और शॉर्ट स्टोरी राइटर है जो कि रसिया का है, ऐसा कौन है, तो एंटोन चेखव है। Anton Chekhov was a dramatist and short story writer of Russia, याद रखिएगा एंटोन चेखव जो है रसिया के रहने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा doctor Zakir Hussain become the president of India in, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है इंडिया के प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति कब बनते हैं, तो उन्नीस सौ सड़सठ में बनते हैं, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। Doctor Zakir Hussain become the president of India in nineteen sixty seven. अगला क्वेश्चन है who write I am not Christian, यानी कि I am not Christian जो है इसको किसने लिखा है, who write I am not Christian, तो बर्ट्रेंड रसल ने लिखा है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Bertrand Russell, Bertrand Russell write why I am not Christian, option number B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the president of general assembly of U N O is a, a women of, तो ये कहाँ के वुमेन है, the president of general assembly of the U N A is an women of India, कहाँ के, तो इंडिया के हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा Benjy was the son of, the Benjy जो है किसका सन है, किसका बेटा है, तो जॉनसन का सन है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, Benjy was the son of Johnson. अगला क्वेश्चन है हमारा who write I am India civilization and culture, Indian civilization and culture जो कि फर्स्ट चैप्टर है उसके लेखक कौन है, तो ऑलरेडी आप लोगों को पता ही होगा महात्मा गांधी है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Indian civilization and culture is written by Mahatma Gandhi. अगला क्वेश्चन है Pearl S Buck had a an dash family doctor, यानी कि एक कहाँ के फैमिली डॉक्टर, किसके फैमिली डॉक्टर है, तो इंडियन के, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Pearl S Buck had an Indian family doctor, option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है doctor Zakir Hussain took the oath as a, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है वो किसकी शपथ लेते हैं, तो प्रेसिडेंट की शपथ लेते हैं, ओथ मतलब होता है शपथ, तो doctor Zakir Hussain took the oath as the president, यानी कि प्रेसिडेंट बनने का वो शपथ लेते हैं। अगला क्वेश्चन है dash were satisfied with small villages, यानी कि हमारे जो एंसिस्टर थे, हमारे जो पूर्वज थे, एंसिस्टर मतलब होता है पूर्वज, जो हमारे पूर्वज थे वो सेटिस्फाइड थे स्मॉल विलेजेस का, विलेज के साथ, यानी कि छोटे गांव के साथ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Sebi reads at at dash school, यानी कि सेबी जो था वो किस स्कूल में पढ़ता था, प्राइमरी स्कूल में, हाई स्कूल में, मिडिल स्कूल में या प्लस टू हाई स्कूल में, तो सेबी जो था वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Sebi reads at a primary school, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bertrand Russell was a philosopher and a, तो बर्ट्रेंड रसल जो था फिलोसफर तो था ही, लेकिन क्या साथ ही साथ था, तो हिस्टोरियन भी था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Bertrand Russell was a philosopher and a historian, option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है during pregnancy the best palace for the women is, जब जी वुमेन गर्भ, कोई भी औरत गर्भवती रहती है उसके लिए बेस्ट पैलेस यानी कि कौन सा जगह उसके लिए सबसे अच्छा रहता है औरत के लिए, चार ऑप्शन में सबको बताना है, तो हर मदर हाउस, यानी कि कोई वुमन जो रहती है यानी कि कोई लेडी रहती है प्रेगनेंसी के टाइम में उसको कहाँ पे अच्छा लगेगा, यानी कि कहाँ पे उसको जाना चाहिए, बेस्ट पैलेस उसके लिए कौन सा होगा, तो उसके माँ का घर, हर मदर हाउस, यानी कि जो कोई वुमन होगी वो अपने माँ का घर जाएगी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा her mother house. During pregnancy the best palace for women is her mother house. अगला क्वेश्चन है हमारा कि Nannu Kaka was coming from Delhi to some see some minister, यानी कि नन्नू काका जो थे वो दिल्ली क्यों आए थे, सम मिनिस्टर यानी कि कुछ मिनिस्टर से मिलने के लिए, देखने के लिए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है Martin Luther King Junior had a dash children, यानी कि मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो था उसका कितना बच्चा था, तो चार। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, Martin Luther King Junior had a four children, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Martin Luther King Junior belongs to, तो मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो है कहाँ से बिलोंग करने वाले हैं, तो द यूएसए से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा I have a dream is written by, I have a dream जो चैप्टर है इसको किसने लिखा है, इसके लेखक कौन है, तो इसके I have a dream chapter जो I have a dream is written by जो चैप्टर है इसके लेखक है Martin Luther King Junior, option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Indian glory, Indian glory is that it is a, तो क्या हो जाएगा, इमूवेबल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पिछले साल पूछा भी गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि the artist is written by, तो द आर्टिस्ट जो चैप्टर है इसके लेखक कौन है, तो शिगा नोया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। The artist is written by Shiga Naoya. अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा गाउट इज ए डैश, तो गाउट जो होता है ये होता क्या है, तो कई बार आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, ये एक वेजिटेबल होता है, क्या होता है, तो वेजिटेबल होता है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a pinch of snuff is a written by, तो ए पिंच ऑफ स्नफ जो कि चैप्टर थ्री है इसके लेखक कौन है, इसके राइटर कौन है, तो मनोहर मांगलोकर है। ए पिंच ऑफ स्नफ यानी कि चुटकी भर खैनी जो इस चैप्टर है, ये चैप्टर थ्री है, उसके लेखक कौन है, तो मनोहर मांगलोकर है। अगला क्वेश्चन है during pregnancy women prefer her mother house because, यानी कि अभी थोड़ी देर पहले देखे थे कि प्रेगनेंसी के टाइम पर कोई वुमन जो होती है वो प्रेफर करती है अपने माँ के घर पर जाना, तो ऐसा वो क्यों चाहती है, क्यों चाहती है because, यानी कि क्यों चाहती है, तो वहाँ पर इसलिए जाते हैं कि she got proper care them, यानी कि वो इसलिए जाना चाहते हैं क्योंकि वहाँ पर उसको प्रॉपर केयर मिलेगा, ऐसा वुमेन का मानना है, ठीक है ना। During pregnancy a women prefer her mother house because she gots, मतलब वो जानती है कि वहाँ पर उसको प्रॉपर केयर मिलेगा, she go gets proper care there, option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा dash was spiritual spiritual leader than a politician, तो स्पिरिचुअल मतलब होता है आध्यात्मिक लीडर, तो आध्यात्मिक लीडर और पॉलिटिशियन कौन थे, तो Mahatma Gandhi was spiritual leader than a politician, option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है द आर्टिस्ट इज ए, तो द आर्टिस्ट जो चैप्टर है ये है क्या, तो द आर्टिस्ट जो है एक शॉर्ट स्टोरी है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सॉरी सी हो जाएगा, द शॉर्ट स्टोरी है, यानी कि the artist is a short story, option number C हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो मैं कंप्लीट करता हूँ, आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोग को PDF के बारे में बताई दिए, आप लोग भी चाहें तो आप लोग इस PDF को ले सकते हैं और बहुत ही कम टाइम है। अगर आपके पास अगर आप english का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, तो बस आपको चार से साढ़े चार या पाँच घंटा लगेगा। अगर आप लोग थोड़ा स्लो पढ़ते होंगे तो पाँच घंटा लगेगा, कोई फास्ट पढ़ता होगा तो उसको लगेगा बस चार घंटा, चार से पाँच घंटा पढ़िए आपका english होगा वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और ऐसा कोई स्टूडेंट है जो कि पहले ही से पूरा सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं, पूरा एकदम किताब को खत्म कर चुके हैं, पूरा उनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, अच्छे तरह से तैयारी कर चुके हैं, तो वो लोग भी इस PDF को ले सकते हैं। वो लोग इस PDF को लेकर के देख सकते हैं कि उनका उनसे जो क्वेश्चन होता है वो बनता है कि नहीं, क्योंकि एग्जाम में इसी लेवल के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। एग्जाम में जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, सेम उसी तरह के वही सब क्वेश्चन जो है इस PDF में ऐड कर दिए हैं। तो आप लोग इस PDF को ले सकते हैं और अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं। जो बच्चे पूरा सिलेबस कंप्लीट कर चुका है, जो लोग अभी तक कुछ नहीं पढ़े या थोड़ा बहुत पढ़े, वो तो इस PDF को लेकर के बस चार से पाँच घंटा में पूरे english को तैयार कर सकते हैं। सिर्फ एक सब्जेक्ट को बोले, ऐसा नहीं कि सब सब्जेक्ट का तैयार कर सकते हैं चार पाँच घंटे में। english में इसलिए बोले चार पाँच घंटा क्योंकि english में अलग अलग टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे भी रहता है दस नंबर का, तो थोड़ा कम समय में भी इसको तैयार कर सकते हैं। वही अगर आपका हिस्ट्री होगा तो हिस्ट्री को कम से कम आप सात से आठ घंटा लगेगा तैयार करने में, ठीक है। उसके बाद अगर आपका हिंदी होगा तो हिंदी को भी सात से आठ घंटा लगा तैयार करने में। इसमें हिंदी के साथ एक और चीज़ आपको मिलेगा, यहाँ पर बताए नहीं थे, जो दस से बारह साल का पिछला क्वेश्चन पेपर होगा, वो जो क्वेश्चन बैंक बैंक होगा वो भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो जितना अभी जो भी आपका सब्जेक्ट होगा पांच सब्जेक्ट वो लोग आप लोग बता दीजिएगा, इसका PDF आप लोग ले लीजिएगा और बहुत ही कम समय में आप लोग आने वाले आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।